Cyclone yaas की कई तस्वीरें, कई भयावह मंजर पूरे देश से निकल के सामने आया। सबसे ज़्यादा बंगाल और उड़ीसा की वो तस्वीरें निकल के सामने आई, जहां नुकसान जो हुआ है वो रोंगटे खड़ा करने वाला है। जान माल का नुकसान है। बिहार और झारखंड सहित दूसरे प्रदेश भी इससे अछूते नहीं है। हालांकि गनीमत है कि बिहार पहुंचते पहुंचते yaas का जो असर है थोड़ा सा कम हो गया। और एक मैप के जरिए हम आपको समझाने की कोशिश करें, दिखाने की कोशिश करें कि कैसे पूरे भारत के अंदर इस तूफान ने तबाही मचाई है। इस तूफान के प्रकोप से बिहार सहित पूरे देश का कई राज्य प्रभावित हुआ है। और देखिए अभी यह साइक्लोन कहाँ पे है। दरअसल अभी जो रफ्तार है बिहार पार करने के बाद उत्तर प्रदेश की तरफ है। उत्तर प्रदेश का मऊ जिला और आसपास के इलाके में सबसे ज़्यादा भी तबाही का मंजर और इसकी रफ्तार देखी जा रही है। एक मैप है जिसके माध्यम से हम आपको बता रहे हैं। देखिए ये भारत का नक्शा है और ये भारत का वो तटीय इलाका जो खाड़ी के तरफ से आता है और इसमें साइक्लोन का असर क्या है। देखिए सबसे पहले ये जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, इसमें ये भारत का जो मैप है और भारत के इस नक्शे के साथ सबसे ज़्यादा किन किन इलाकों में साइक्लोन है। और देखिए ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन शेडो पर एक वाइट वाइट जो लाइनिंग आपको दिखाई दे रहा है वो वो साइक्लोन का इफेक्ट है। देखिए और यहाँ पे साइक्लोन है सबसे ज़्यादा रफ्तार में। और ये जो जगह है देखिए अभी डिस्प्ले मैंने बड़ा किया और इस पर आपको समझ में आ जाएगा। देखिए इस इलाके में कितनी तेज़ी से साइक्लोन की जो रफ्तार है वो दिख रहा है। ये उत्तर प्रदेश का जिला मऊ है और इसी प्रकार ये तमाम जो इलाके हैं बिहार के मुजफ्फरपुर, सिवान, पूर्णिया, बेगूसराय, झारखंड का देवघर, तमाम जो इलाके हैं जहां पे सबसे ज्यादा इसका असर दिख रहा है। और इन तस्वीरों के माध्यम से हम आपको बस यही दिखाना चाहते हैं कि आखिर साइक्लोन का असर कैसे रहा है। देखिए किन किन इलाकों में साइक्लोन और इसके बीच जो बारिश हो रही है पूरे प्रदेश के अंदर, प्रदेश के अलावा बिहार झारखंड के अलावा कई जगहों पर जो बारिश है पिछले 24 घंटे से लगातार रुक रुक के हो रही है। कुछ जगहों पर बारिश तेज है और इस बीच ओलावृष्टि भी कई जगहों पे हुआ, कई जगहों पे वज्रपात हुआ और वज्रपात से कई लोगों की मौत भी हो गई। देखिए बिहार की तस्वीर हम खोल के बैठे हुए हैं क्योंकि भारत के नक्शे में जो बिहार का जो नक्शा और इसमें जो जिन इलाकों में दिख रहा है प्रभाव उसकी हम चर्चा कर रहे हैं। देखिए मुजफ्फरपुर का इलाका है और यहाँ पे साइक्लोन है वो दिखा रहा है। फिर परसा यानी सारण की तरफ चले जाते हैं, ये छपरा है, अभी काफ़ी विवाद में छपरा रहा है इसलिए छपरा की हम चर्चा कर लेते हैं। सारण के इस इलाके में और धीरे धीरे ये साइक्लोन राउंड सर्किल बनाते हुए जा रहा है, मतलब घूमते हुए दिख रहा है। और देखिए अभी जो साइक्लोन का जो सबसे ज़्यादा असर है कहाँ दिख रहा है, अभी जो असर है ये देखिए, ये जो हल्का नीला के बाद जो ब्लू ज़्यादा हो गया है इस इलाके में, जो जहाँ ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, यहाँ चारों तरफ से घूम के सराउंडिंग सराउंडिंग करके ये जो है ना वो दिख रहा है। यानी साइक्लोन का जो असर है, हवाएं हैं, बारिश है और इस बीच जो वज्रपात हो रहा है वो तस्वीर है। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश की हम चर्चा कर रहे थे।
देखिए इलाहाबाद से होते हुए जौनपुर, शाहजहांपुर और इस फैजाबाद, ये तमाम जो जगह है, मतलब जहां भी नजरें दौड़े देश के अंदर सभी जगह इस जो साइक्लोन है, जो तूफान है, जो yaas है, इसने तबाही मचा के रखी है। कई सारे वीडियो सर्कुलेट हो रहे हैं और इस तस्वीर के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं कि आखिर साइक्लोन का असर कैसे कैसे किन किन राज्यों में पड़ा। देखिए गोरखपुर, योगी आदित्यनाथ का वो गढ़, बीजेपी का गढ़ गोरखपुर में भी ये साइक्लोन गोरखपुर और उसके आसपास मऊ का जो इलाका है जिसकी हम चर्चा कर रहे थे, फैजाबाद, इलाहाबाद, बनारसी, तमाम जगहों पे देखिए कैसे तस्वीरें निकल के सामने आ रही है। और तस्वीरों के साथ हम छोड़े जा रहे हैं और मेरा मकसद केवल ये बताना था, समझाना था कि देश के अंदर साइक्लोन ने अब तक कितने प्रदेशों को, उन प्रदेशों के कौन-कौन से इलाके में ज़्यादा तबाही मचाई है। केवल बात बिहार और झारखंड या उत्तर प्रदेश की नहीं कर रहे हैं या बंगाल की नहीं कर रहे हैं, उड़ीसा की तस्वीरें आपने देखी है। देखिए कैसे ये यहाँ से निकल के ऐसे आ रहा, फिर यहाँ से निकल के इस इलाके में, फिर ऐसे निकल के पार्टिकुलर सभी जगहों पे जो साइक्लोन है उसका असर दिख रहा है भारत के अंदर। देखिए भारत के जो तस्वीर, जो मैप है, हमने बड़ा करके देखने, दिखाया आपको। देखिए और इस इलाके में भारत के बाहरी छोर से देखिए साइक्लोन का असर जो ये, ये सीधे कैसे कैसे प्रभावी करा पूरे विश्व के जो मा, जो, अ, मानचित्र है उस पे हम इसका असर देख रहे हैं। और ये जो सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे कि कैसे बंगाल, उड़ीसा के बाद ये बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और अन्य राज्यों में ये असर जो है अपना दिखा रहा, तबाही का मंजर भी दिखा। हालांकि हम थोड़े से, थोड़ी सी जो राहत है वो महसूस ज़रूर कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो नुकसान है इस साइक्लोन का वो बड़े पैमाने पर नहीं दिखा है। हालांकि उम्मीद जो की गई थी, जो संभावना मौसम विभाग के जो अधिकारियों ने जताई थी, उससे थोड़ी सी राहत है, क्योंकि बताया गया था कि इसका असर सबसे ज़्यादा रहेगा, लेकिन जो रफ्तार थी वो बिहार, उत्तर प्रदेश आते आते धीमी हो गई है। और इस बीच ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे और तस्वीरों के साथ एक बार फिर से छोड़े जा रहे हैं साइक्लोन की तस्वीरें। इस तस्वीर से देखिए कि कहां पे कितनी देर में किस इलाके में बारिश वज्रपात के बीच ये साइक्लोन की रफ्तार है, कहां पे तेज हवाएं चल रही है, कहां पे बारिश हो रहा है। इन तस्वीरों को देखिए, ये भारत की तस्वीर के साथ छोड़े जा रहे हैं।